क्या आप लोगों ने कभी ऐसा सुना है कि किसी जिंदा इंसान को मृत गुषित करती आ गया हो अगर आप लोगों ने ऐसा नहीं सुना है तो आज के इस वीडियो के माध्यम से मैं आप लोगों को एक ऐसे सक्स के बार इंवताना चाहूंगा जिसके साथ या गटना घट चुकी है मेरे यहाँ बात सुनकर आप लोगों को मजाक लग रहा होगा लेकिन या एक सची गटना है यह घटना जिस इंसान के साथ घटी है उसे मैं जिन्ता हूँ यह साबित करने में करीबन 19 साल का वक्त लग गया तो चलिए हम जानते हैं कि यह घटना किस इंसान के साथ घटी और उस इंसान को मैं जिन्ता हो यह साबित करने में किन-किन समस्याओं का सामना करना पड़ा है। मैं जिस इंसान की बात कर रहा हूँ उसका नाम लाल बिहरी मेतक है जो उत्तर प्रदेश के आजमगर जीले के हमीलो गाउं के निवासी है। उसकत दार से जब उह अपना बिजनेस सुरू करने के लिए बैंक से लोन लेने गें। बैंक में जाने के बाद जब उह लोन लेने की प्रक्रिया पूरी कर रहे थे,थे तब उनसे वहाँ पर पहली बार पहचान के लिए जन्म प्रमाणतपत्र मांगा गया। लेकिन उनके पास प्रमाणपत्र नौ होने के कारण वह तहसील में गए और वहाँ पर जानने के बाद उन्होंने लेखपाल से प्रमाणपत्र बनवाने के लिए कहा तो उस लेखपाल ने उन्हें प्रमाणपत्र में मृत गोसित कर दिया उस लेखपाल ने ऐसा इसलिए किया क्योंकि लाल बिहारी के चाचा ने उसे रिस्वत दिया था उनके चाचा का मकसद था कि वह लाल बिहारी की सारी जमिन अपने नाम कर ले इसलिए उन्होंने यह तरकीब लगाई कि यदि मैं लाल बिहारी को मृतक गोसित कर दू तो उसकी सारी जमिन मेरी हो जाए और ऐसा करने में वहाँ सफल भी हुगे तब से सारे गाओं के लोग लाल बिहारी को लाल बिहारी मृतक के नाम से जानने लगे लेकिन कुछ दिनों बाद जब लाल बिहारी को पता चला कि यह सब कुछ उनके चाचा जीने करवाया है तब वो हैरान रह गया है और उन्होंने कानून का दर्वाजा खटकटाने का सोचा लेकिन हिम्मत नहीं जूटा सकी कुछ दिनों बाद जब उन्हें पता चला कि केवन उन्हें ही नहीं बलकि ऐसे कई लोग हैं जिने कागज में मृत गोसित किया गया है तब उन्होंने संघर्ष करने का ठान लिया इसके बाद उन्होंने अपने आपको जिंदा करवाने के लिए राष्टपती, प्रधान मंद्री तक को पत्र लिखने लगी लेकिन किसी ने उनकी यह बात नहीं सुनी इसके बाद वह परेसान हो गया लेकिन कुछ दिनों बाद उन्होंने गाउगाउजा कर लोगों को इकठा किया और मृत संघ का गठन किया उन्होंने प्रदेशी स्तर पर कई धर्ना प्रदर्षन भी किये और धीरे धीरे इन सभी का असर होने लगा इसके बाद विधान सभा में जग दंबी का पाल ने उनके इस मामले को उठाया और उसी समय लाल बिहारी ने 9 सितंबर को विधान सभा में मिलतक की समस्या से जुड़ी परची भी फेकी और उसके इनकाम के लिए उन्हें मारा पीटा भी गया और ग्रफतार भी कर लिया गया लेकिन कुछ दिनों बार 1994 में तद कालिन डीम होसला प्रसाद में कई प्रयत्नों के बार उन्हें दस्तावेज में जिन्दा गोसुद कर दिया दोस्तो लाल बिहरी के जीवन से हमें यह सीखना चाहिए कि हमारे जीवन में पेपर वर्क का कितना महत्व है चाहे वह किसी भी चीज़ का हो दोस्तो उनके इसी कहानी को मद्दे नजर रखते हुए सतीस कौसिक जी ने उनके उपर एक फिल्म बनाई है जिसका मुख्य किरदार पंकच त्रिपाठी जी ने निभाया है कागज के महत्वता को दरसाते हुए सतीस जी ने इस फिल्म का नाम कागज रखा है अगर आप लोगों को लाल बिहरी मृतक के जीवन के बारे में जानकर अच्छा लगा हो तो आप हमारे Inspirational Biography चैनल को सस्क्राइब कर सकते हैं और अगर आप लोगों को किसी भी प्रकार का प्रस्न पूछना हो तो नीचे कमेंट बोक्स में कमेंट कर सकते हैं अगर आप लोगों को लाल बिहरी मृतक जीवन के बारे में और अधिक जानना है तो डिस्क्रिप्शन में दिये गए लिंक पर क्लिक करके आप लोग हमारे Website पर भी विजिट कर सकते हैं आप सभी का वीडियो में बने रहने के लिए हिर्दय की गहराईयों से बहुत बहुत धन्यवाद